बहुत समय पहले की बात है गाउं से बहर एक जंगल में एक जोपड़ी थी उस जोपड़ी में एक बुढ़िया रहा करती थी वो अपनी जिनगी गुजर बसर कर रही थी क्योंकि वो गरीब तो थी साथ इसाथ उसके पास कोई अपना ने था तो वो वहीं पर रहती थी उसके पास खेती का एक छोटा सा टुकड़ा था जिसमें वो थोड़ी सी फसल करके अपनी गुजर बसर करती थी ये वक्त सर्दियों की बारिस का था जहाँ पर तुफान के साथ सर्द हवाय चल रही थी और उसी में तीज बारिस आ गई बुड़िया बड़ी परेसान वो कहती की करूं तो क्या करूं एक तो सर्दी ओपर से ये बारिस उस बारिस के रहते ही एक सेर जंगल से बाहर आ गया वो बारिस से अपनी जान बचाने के लिए ना जाने कैसे उस जोपड़ी के पास आ गया वो उसके जोपड़ी के पीछे जैसे ही बैठा तो अंदर से बुड़िया बोली हे राम भगवान जी क्या करूं ना तो इस जंगल में मुझे सेर से घर लगता है ना भाग से किन्तु ये टपका तो मेरी जान लेके रहेगा कब से टप टप हो रही है हे भगवान इस टपके को रोक ले सेर ने ये सब कुक्छ सुना सुन कर थोड़ा घबराया बुड़िया ने फिर अंदर से बोला हे भगवान इस टपके से मेरी जान बचा इससे अच्छा तो मुझे कोई सेर खा जाए इस टपके ने तो मुझे परेजान किया हुआ है एक तो मैं बूरी हो रत, सरदी वैसे हो रही है मेरे पास तो कुछ अच्छा है भी नहीं ना मेरे पास कोई चाता है जो मैं टपके से बच सकूँ सेर ने ये सब सुना जैसे ही सेर ने ये सब सुना तो सेर थोड़ा घबरा गया उसने सोचा ये टपकांकिर है क्या बला जो बुडिया ना सेर से डरती है ना बाग से डरती है किन्तु इस टपके से डरती है इसका तो पता लगाना पड़ेगा नहीं तो कहीं ये मेरी जान न ले ले सोची रहा था तबी बुड़िया की आवाज फिर से आई हे भगवान ये टपका यहां पे भी आ गया यहां जाओं तो यहां आ जाता है वहां जाओं तो वहां आ जाता है हे भगवान इस टपके से बचा जैसे सेर ने ये सब सुना सेर दोड़ा जंगल की ओर भागा और भाग कर पीछे मुड़ कर देखा की ना जाने ये टपका क्या है अच्छा हुआ मैं जंगल में आ गया लगता है मनिश्यों की बस्ती में टपके नाम का कोई बयानक जानवर आया है जिससे वो इतना परेशान है मैं तो अपने जंगल में ही सही हूँ उस जंगल में एक पेड़ पर एक बंदर बैठा था बंदर बोला अरे सेर जी तुम तो वन राज हो वन राज तुम्हे तो वन का राजा कहा जाता है लेकिन तुम तो बड़े घवराय हुए है ताहनी पर बंदर बैठा हुआ था उसी के नीचे किसान था जो बारिश से अपनी जान बचाने के लिए बैठा किन्तु सेर को देखके वो भी थोड़ा घबरा गया जैसे ही सेर से बचने के लिए वो पेड़ पर चड़ने के लिए करने लगा तो उसने उपर ना देखा सिर्फ सेर की तरफ देखता रहा जिससे उसके हाथ में बंदर की पूँच आ गई जैसे उसने बंदर की पूँच को पकड़ा बंदर जोर से चिलाया भागो वनराज लगता है टपका आ गया टपका दोनोंने दोड लगाई सेर भी भागा बंदर भी भागा किन्तु किसान बड़ा खुसुआ बोला अच्छा हुआ भाग गया जहां सेर और बंदर जंगल की और भागे वही मनुश्य गाउं की तरफ भागा इसलिए कहते हैं डर बहुत बुरी बला होती है बच्चों विपरीत स्थिती में सहयम से काम लेना चाहिए और हमें अपना दिमाग अच्छे से इस्तमाल करना चाहिए तो ऐसी ही चोटी चोटी प्यारी प्यारी कहाणियों के साथ हम मिलते रहेंगे बच्चों आपको तब तक के लिए बढ़ बाई आप चैनल को लाइक से सिस्क्राइब करना बिल्कुल मत भूला साथी बेल आइकन बटन प्रेस करना ताकि आपको आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए तो चलिए मिलते हम आपको नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए भाब बाई